हैप्पी डे बच्चों, यह San Academy Pallikaranai में आपका हार्दिक स्वागत। यह कक्षा आठवीं द्वितीय भाषा हिंदी के अंतर्गत हम लोग पाठ तेरह VARSA JAL SANCHAYAN के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। इस पाठ में जल की महत्ता तो सर्वमान्य है। जल के बिना जीवन अधूरा है। जल के बिना जीवन का अस्तित्व संभव नहीं है। जल एक प्राकृतिक पदार्थ है जिसका यदि हम सावधानी पूर्वक प्रयोग न करें तो वह दिन दूर नहीं जब सर्वत्र भीषण जल संकट उत्पन्न हो जाएगा। ऐसे अमूल्य जल को संचित करने का एक कारगर उपाय है VARSA JAL SANCHAYAN। इस पाठ में इसके बारे में व्यापक जानकारी आपको दी जाएगी। पानी की एक एक बूंद अनमोल है। इसकी कीमत का अंदाजा हमें उस समय लगता है जबकि बहुत प्यासे होने पर गला सूखा जा रहा हो और हमें यह न मिले। <clears throat> जरा सोचिए कि आपके घर पर दो दिनों तक पानी नहीं आता तो आपकी हालत कैसी होती है। छात्रों से ये मैं अपेक्षा करता हूँ वे जरूर इस पर थोड़ा सा विचार करें और अन्य लोग भी इसके बारे में थोड़ी सी विचार करें। किन कार्मों कार्यों के कारण कोई भी कार्य हो जल के बिना संभव नहीं है। इसलिए हमारे जीवन में जल की महत्ता सर्वमान्य है। आज विश्व में जल संकट ऐसी विकट समस्या है हाल ही में लिए गए आंकड़े के अनुसार पूरे विश्व में सौ करोड़ से भी ज़्यादा लोगों को पानी का स्वच्छ पानी उपलब्ध नहीं है। तो ये सर्वांगीण एक प्रतिशत देखा जाता है। पानी की यह समस्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है। चाहे कृषि का क्षेत्र हो, उद्योग का क्षेत्र हो, किसी का भी क्षेत्र हो, देश के सर्वांगीण विकास के लिए जल अत्यंत महत्वपूर्ण है। जल के बिना हम कुछ भी कर नहीं सकते हैं। अतः अनेक देश भूमिगत जल से अपनी आवश्यकताएं पूरी करते हैं। इनमें भारत और चीन प्रमुख है, जो तालाब और कुएं सदियों से आदमी की प्यास को बुझा रहे हैं। आज ये तो सूख रहे हैं, उनमें पानी बहुत नीचे चला गया है। नदियों का पानी विभिन्न कारणों से प्रदूषित होता जा रहा है। प्रतिवर्ष हिम के रूप में जो जल मिलता है वह भी नियमित रूप से निश्चित मात्रा में उपलब्ध नहीं होता है और <clears throat> जलकूप इत्यादि के बहुत अधिक उपयोग से महाराष्ट्र के तालगांव में तालुक के दो हजार के करीब कुएं सूख गए हैं और भूमिगत जल का स्तर बहुत नीचे चला गया है। इससे तेईस हजार गांव प्रभावित हुए हैं और वहां पीने का पानी दुर्लभ भी हो गया है। विशेषज्ञों, स्पेशलिस्टों के द्वारा हमें ये पता चला है कि विशेषज्ञों के अनुसार मांग बढ़ने से जल संकट का पूरा असर देश में शीघ्र ही दिखाई देने लगेगा। वर्षा के अनियमित होने से, समय पर वर्षा न होने के कारण से, मौसम के मौनमौजी होने के कारण से प्रभाव से केवल कृषि पर ही नहीं अपितु ऊर्जा संसाधनों, पेयजल योजनाओं भी क्या असर पड़ता है। सन उन्नीस सौ चौरासी में भारत सरकार ने पेयजल की आपूर्ति के लिए राजीव गांधी राष्ट्रीय पेयजल मिशन बनाया था, जिसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। सन उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी तकनीकी मिशन का नाम बदलकर राष्ट्रीय पेयजल मिशन कर दिया गया। अब विशेषज्ञों ने वर्षा जल के उचित उपयोग और संचयन पर बल दिए गए हैं। बच्चों, इसमें आप देख सकते हैं ये जो है किस प्रकार यहाँ पर ये VARSA JAL SANCHAYAN साधारण किफ़ायती तरीका है, जिसमें छत एवं आंगन में गिरने वाले बरसाती पानी को पाइपों के माध्यम से दिशा देकर जमीन के नीचे अथवा टंकियों में जमा किया जाता है। यह संग्रहित पानी लंबे समय तक सतह के नीचे पानी के भंडार को बढ़ाकर पानी की समस्या का समाधान करता है। ये भी इसमें बड़े अच्छे तरीके से आपको दिखाया गया है। हर वर्ष आपको एक से एक सी वर्षा नहीं होती है। राजस्थान में 100 मिलीमीटर औसत वर्षा से लेकर मेघालय चेरापूंजी में 1100 मिलीमीटर और मौसी इन राम मेघालय में इसमें ये भी हमें देखने को मिलता है। इससे अधिक वर्षा दर्जा की गई है, जो कि विश्व के सर्वाधिक वर्षा का रिकॉर्ड है। लेकिन हमारे देश में वर्षा का अधिकतर जल बह जाता है, इसलिए रेन वाटर हार्वेस्टर नाम से VARSA JAL SANCHAYAN योजना पर जोर दिया जा रहा है। इसी सिलसिले में 22 मई 2000 को नई दिल्ली में एक राष्ट्रव्यापी सेमिनार का आयोजन किया गया है। इसका उद्घाटन करते हुए प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा है, केंद्रीय और राज्य सरकारें इस समस्या से अकेले नहीं निपट सकती हैं, बल्कि संपूर्ण देश में सरकारी, गैर सरकारी सभी संस्थाएं एवं पंचायती राज्य सभी लोग, यहाँ तक कि देश का हर एक नागरिक नागरिक जब तक इस प्राकृतिक जल संपदा के संचयन का पीड़ा नहीं उठाया उठा लेता, तब तक वर्तमान एवं आने वाले भीषण संकट का कोई समाधान नहीं निकल सकता है। इसलिए बच्चों, ये सरकारी प्रवक्ताओं के अनुसार जल संसाधन मंत्रालय ने भी सभी राज्य सरकारों को VARSA JAL SANCHAYAN के लिए उचित कदम उठाने के लिए निर्देश दिए हैं, जिसमें बड़े भवनों एवं सभी विद्यालयों में तथा अन्यत्र वर्षा के जल को उपयुक्त तरीके से एकत्रित किए जाने के लिए आग्रह किया गया है। इसी कार्यक्रम को द्वारा <clears throat> बच्चों को जो है आप देख सकते हैं।
सर्वेक्षण के अनुसार भी मानसून के समय में किए गए जल संचयन से भूजल स्तर काफ़ी ऊपर आया है। इससे सूखे कुओं व बोरिंग वाले कुओं का जल स्तर बढ़ता है। यही भूमि को नम बनाकर मिट्टी के कटाव को रोकता है। इसका और एक लाभ है, बरसात के दिनों में नालियों के जमा होने तथा सड़कों पर पानी जमा होने की समस्या का भी समाधान होता है और रेन वाटर हार्वेस्टिंग परिकल्पना को सार्थक बनाने के लिए रूफ वाशर और रेन वेल्स की आवश्यकता है। आजकल विदेशों में रूफ वाशर बाजारों में मिल जाता है, जिसका काम पहले वर्ष के दूषित जल को एक विशेष टंकी में, जिसे सिस्टर्न कहा जाता है, एकत्र करना। सिस्टर्न भर जाने के बाद उसका मुख या टोंटी अपने आप टोंकी जो है अपने आप बंद हो जाता है। फिर वर्षा का शुद्ध जल रेन वायरल में जमा होता है। यह पानी अत्यंत मृदु होता है, अतः वर्षा जल में इस पानी का यथासंभव उपयोग करना चाहिए। इसी श्रृंखला में हम देख सकते हैं कर्नाटक के कंपनहेली के सेना बिहार में लगातार पाँच दिनों तक जल की आपूर्ति न होने से वहाँ के निवासियों ने वर्षा के जल को एकत्रित करके अपना काम चलाने के लिए संकल्प लिया गया है। उन्होंने उसी जगह पर संकल्प के साथ में उन लोगों ने अपने सेना विहार के सभी प्लेटरों और इकहत्तर घरों को अपनी परियोजना में उन्होंने शामिल किया है। वैसे ही लोग पूरी तरह से बेंगलुरु जल बोर्ड की आपूर्ति पर निर्भर रहते हैं। उन लोगों को हर दिन साढ़े तीन लाख लीटर जल की आवश्यकता थी। वहाँ के सारे नलकूप, कुएँ वगैरह सूख गए थे, अतः उनका वह प्रयास सफल रहा है। वे आशा करते हैं कि अपनी इस रेन हार्वेस्टिंग परिकल्पना के द्वारा सारे सूखे हुए नलकूपों में पर्याप्त जल ला सकेंगे एवं भूमिगत जल स्तर भी को भी उठा सकेंगे।
कर्नाटक के इस प्रथम प्रयास के बाद दिल्ली, चंडीगढ़, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु आदि राज्यों में भी जल संचयन का कार्य प्रारंभ हो गया। देश के बाकी प्रांतों में भी इस क्षेत्र में पर्याप्त जन चेतना की आवश्यकता है। इस संबंध में लोग धीरे धीरे जागरूक हो रहे हैं। जल की प्रत्येक बूंद अमूल्य है। इस प्राकृतिक संपदा को दूषित होने से बचाने के लिए और इसे अधिकाधिक बचाकर रखने के लिए हमें यथासंभव प्रयत्न करना चाहिए बच्चों, ताकि आने वाले दिनों में जल संकट ज्वलंत समस्या न बने। इस बात को हमें ध्यान रखना है। आने वाला भविष्य हमारे लिए जल संकट न बन जाए। जल संकट ही हमारे लिए एक ज्वलंत समस्या ज्वलंत समस्या न बन जाए, इस बात को हमें ध्यान रखना चाहिए। इसलिए बच्चों, हमें वर्षा जल का संचयन को हमें ध्यान में रख करके, जल की महत्ता को समझ करके हमें जल को आवश्यक रूप में काम में लेना चाहिए। जल को अनावश्यक रूप में काम में नहीं लेना चाहिए। जल की महत्ता को समझना सर्वमान्य है। धन्यवाद बच्चों।